दोस्तों नमस्कार। भारत में वर्ल्ड कप होना है 50 ओवर का 50 ओवर का, और उसको लेकर BCCI और pcb यानी Pakistan cricket बोर्ड के बीच एक गतिरोध बना हुआ है और गतिरोध लगातार बना हुआ है। और सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर यह है कि उनके खेलने के प्रस्ताव को लेकर पहले जो उन्होंने एक प्रस्ताव रखा था, एक neutral venue पर मैच होने चाहिए Pakistan और भारत के, उसे BCCI ने पूरी तरह से खारिज कर दिया। ये टूर्नामेंट 5 अक्टूबर से, यानी वर्ल्ड कप जो है 5 अक्टूबर से 19 नवंबर तक भारत में आयोजित किया जाना है। और अब pcb भारत में अपने पसंदीदा venues बताने लगा है और उसने अपनी चॉइस बताई है कि वो यहां यहां खेलना चाहता है, यहां नहीं खेलना चाहता। इस पर भी BCCI ने कड़ा ऐतराज जाहिर किया है और BCCI ने कहा यह मुमकिन नहीं है। और वैसे ये टूर्नामेंट आईसीसी का होता है और आईसीसी ने भी बीच बचाव का रास्ता देखा है दोनों के बीच में कि कोई गतिरोध पैदा ना हो। उसने कहा कि हमें कोई pcb की तरफ से इस तरह का प्रस्ताव नहीं मिला है कि वो Kolkata में या Chennai में ही खेलने का इच्छुक है। और 2016 का वर्ल्ड कप याद कीजिए, जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत में हुआ था, वो Kolkata के ईडन गार्डन में भारत और Pakistan के बीच वो मुकाबला खेला गया था। और उसके अलावा 2011 का वर्ल्ड कप याद कीजिए, मोहाली में आयोजित किया गया था मुकाबला, सेमीफाइनल मुकाबला वर्ल्ड कप का भारत और Pakistan के बीच दरमियान हुआ था दोनों मुल्कों के बीच। और Pakistan Delhi में भी खेलने को इच्छुक है क्योंकि सिक्योरिटी कारणों से, सुरक्षा कारणों से वो यहाँ भी खेलने, खेलना चाहता है। लेकिन उसकी जो कंडीशन है वो BCCI को मंजूर नहीं है। उसने एक शर्त रखी है कि वो जहां भी खेलेगा वहां पर ही वो सारे मैच खेलना चाहता है। तो ये मुमकिन नहीं है क्योंकि 12 venues के लिए डिसाइड किए हैं BCCI ने। जो होस्ट स्टेट्स हैं, होस्ट venues हैं, जैसे Chennai है, बेंगलोर, Delhi, Dharmshala, Guwahati और Hyderabad, Lucknow, Indore, Rajkot, Mumbai, Kolkata, ये सब कुछ और Ahmedabad, ये सब कुछ venues हैं जहां वर्ल्ड कप के मैच होने हैं। और यहाँ जो है 12 शहरों में 46 मुकाबले होने हैं, यानी औसतन आप ये मान लीजिए कि 4 मैच एक वैन्यू को मिलेंगे। अब Pakistan अगर एक वैन्यू पर खेलता है तो वहां सारे ही अपने मैच खेले, ये BCCI को बिल्कुल मंजूर नहीं है। और वहीं वसीम जो Pakistan के जो आईसीसी के महाप्रबंधक हैं, उन्होंने अपनी तरफ से एक आशय से अवगत करा दिया, कराया था पिछले दिनों कि बांग्लादेश में ये मुकाबले आयोजित किए जा सकते हैं, जो भारत में वर्ल्ड कप होना है और उसके सभी मैच बांग्लादेश में आयोजित किए जाएं। लेकिन pcb अध्यक्ष नजम सेठी ने इस बात को सिरे से खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा कि नहीं, Pakistan की ऐसी कोई कंडीशन नहीं है इस तरह की, बस कुछ एक चॉइस जरूर उन्होंने रखी है, लेकिन इस पर फैसला, अंतिम फैसला BCCI को नहीं बल्कि आईसीसी को लेना है। और आईसीसी अभी तक दोनों मुल्कों के बीच में किसी तरह की खटास पैदा ना हो रिश्तों को लेकर या चॉइस को लेकर, उसको लेकर बहुत ही संगीन है और उसने बहुत ही अपनी बात अपनी शिद्दत के साथ रखी है कि Pakistan cricket बोर्ड की तरफ से उन्हें कोई इस तरह की पेशकश नहीं मिली है कि वो Kolkata में या Chennai में ही खेलने को इच्छुक है या Delhi में खेलने को इच्छुक है, ऐसी कोई भी मंशा से उसने अवगत नहीं कराया है। फिलहाल ये गतिरोध अभी बना हुआ है और हम यही चाहेंगे कि दोनों मुल्कों के दरमियान ये गतिरोध जल्दी से जल्दी खत्म हो और हम तो इससे भी ज़्यादा सोचते हैं कि भी दोनों के मुल्कों के बीच चाहे वर्ल्ड कप के अलावा भी, आईसीसी ट्रॉफी के अलावा भी मैचेस आयोजित होने चाहिए। आप क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।